हेलो एबरिवन तो कैसे हो आप सब उमीद है अच्छे ही होंगे और मैं भी अलहमदलिल्ला आपकी दुआउसे बिल्कुल ठीक हूँ सो आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि आप हमारे रीसेलर कैसे बन सकते हो इस टॉपिक पर आज की हमने ये वीडियो बनाई है सो फ्रेंट्स मैं यहाँ पर किसी का एक्जामपल नहीं दूँगी कुछ मतलब या फिर इसके उसके आइडिया इस नहीं बताऊंगी जो मैं मैंने खुदने किस तरह से स्टार्ट किया था वो एक्सपीरियन्स मैं आप से शेयर करूँगी आप भी मेरा जो तरीका है वो तरीका अपना कर आप भी मेरे रिसेलर बन सकते हो और घर बैटे बहुत ही अच्छा आमाउंट आप अर्न कर सकते हो तो यहाँ मैं आपको अपनी जर्णी बताऊंगी कि मैंने किस तरह से जो भी मेरा बिजनेस है वो स्टार्ट किया था फ्रेंज सबसे पहले तो आप मेरे ब्रैंड का नाम जानते हो आयत महंदी डिजाइनर आयत अब ये किसका नाम है? मेरी बीटी का नाम तो नहीं है या फिर घर में मेरी किसी मिंबर का भी नाम नहीं है actually आयत महंदी डिजाइनर मेरा एक पुराना बहुत पुराना I think 2016-2017 का एक फेक अकाउंट था जिसका नाम मैंने रखा था आयत महंदी डिजाइनर और जो मेरा state मेरी city जो है वहाँ पर मुझे सभी लोग आयत महंदी डिजाइनर के नाम से जानते थे और मैं उस पेज पर जो भी अपनी डिजाइनर बनाती थी उस पेज पर मैं अपनी सारी डिजाइनर अपलोड करती थी और वो डिजाइनर मेरी अपनी city में सारी circulate होती थी मेरी city में मैं क्या करती थी कि उस जो अपने facebook का जो link है वो अपने WhatsApp पर Facebook पर हर जगा मतलब अपने Friends को शेयर करती थी हर किसी को शेयर करते करते अलहमदलिल्ला मुझे अपनी ही City में बहुत अच्छा response मिलने लगा मेरे इतने अच्छे अच्छे order आने लगे मेहधी मैं जब Bright को लगाती थी तो Bright को मेहधी लगाने के मेरे बहुत अच्छे अच्छे order आने लगे और फिर मुझे किसी ने suggest किया कि आप Facebook पर अपनी जो story वीडियो बगेरा सब upload करते हो तो आप Instagram पर ये सारी ही चीज़े जो है वीडियो बगेरा वो Instagram पर डालो तो मैंने सोचा क्या ही है ये चीज Instagram I don't know तब मैं Instagram को इतना नहीं जानती थी बट सोचा कि यहां की जो photos वीडियो से वो उठा कर Instagram पर upload कर देती हूँ तो मुझे Instagram से और ज़्यादा अच्छा response मिलने लगा और जो भी मैं महंदी लगाती थी माशाला से वो बहुत वाइरल होती थी और जो मेरी महंदी का stand होता था वो देखकर भी लोग बहुत attract होते थे और जो मेरे viewers थे उनी से मुझे request आने लगी कि आप जो महंदी लगाते हो जिस तरीके से आपका color आता है वो महंदी हमें चाहिए तो मैंने सोचा ठीक है अगर client की demand है followers की demand है तो मैं ये चीज को start करती हूँ और इस तरह से पहले सबसे पहले मैंने cone sale start किया उन दिनों में एक आंटी से बनवा कर लेती थी जो कि बहुत ही अच्छी organic cone होते थे मैं आंटी से बना कर लेती थी and then मैंने अपने powder and oil से महंदी बना कर sale करना start किया उसके लिए मैं क्या करती थी कि अपने महंदी के photos stand के photos पहले upload करती थी client से order ले लेती थी उसके बाद मैं अपने जो reseller उनको order देती थी कि मेरा इतना इतना parcel है आप मुझे बिजवा दो and then वो मुझे parcel बिजवाते थे और फिर मैं client को बिजवाती थी इस तरीके से मैं reseller करती थी product को इसमें आपको invest 0% करना होता है क्योंकि clients हो already अपने payment ले लिया होता है उसमें आप अपना मुनाफ़ा अपने पास रख लो और जो भी जितने भी amount का आपका powder oil आएगा उस amount का आप अपने reseller को order दे दो and then वो product मंगाओ उसको लेकर आप अपने client जो है उनको dispatch कर दो इस तरह से मेरे पास इतने order आने लगे मैं फिर पहले तो मैं 250 gram 1 kg इस तरीके से मैं product खरीदती थी उसके बाद मैंने 10 kg 15 kg इस तरीके से खरीदना start किया और अब अलहम्दलिल्ला मेरा per year 500 kg किसी भी तरह से 500 से आइधिंग ज्यादा ही अलहम्दलिल्ला सेल हो जाता है तो इसी तरह आप भी किया करो कि आप अपनी हातों पर महंदी लगाओ आप उसी को promote करो उसी की video बनाओ and then client से order लो और फिर हमारे product आप अपने client को sale कर सकते हो product की videos बगेरा बनाने के लिए हमारे ही product आप खरीदे क्योंकि कही ऐसा नहों कि आप client को बताए कुछ और client को receive कुछ हो इस तरह की जो cheating वो लेंगे या फिर क्या कहेंगे उसको इस तरह का business आप ना करें तो बहतर है जो product आप लगाए वही आप अपने client को दे और जितनी भी videos वगेरा आप बनाते हो ज़्यादा से ज़्यादा उसे share करने की कोशिश करें Instagram पर अगर आप कर रहे हो तो Instagram पर share करो WhatsApp पर status लगाओ YouTube पर upload करो शुरुआती में बहुत ही कम order आएंगे बट it's okay कोई बात नहीं आत होता है मेरे साथ भी बहुत हुआ था और फिर माशाला दीरे दीरे सटल होते होते आपका जो business है वो इंशाला बहुत अच्छे से grow करेगा अगर आप पुछो के किस platform पे हमें product resell करना हो तो मेरे खयाल से सबसे best platform आपके लिए Instagram है Instagram आपके जो videos है, photos है उसे automatic reach भी देता है और बहुत अच्छा response मुझे Instagram से मिला है तो मैं भी आपको Instagram ही suggest करूँगी जितना हो सके अपने Instagram को forward करें अच्छे content दाले अच्छे-च्छे महंदी की videos दाले जिस तरह से मैं tutorial upload करती हूँ उसी तरीके से आप भी करें और बस ठान लिजी कि दिन में आपको at least कम से कम 3 Reels upload करनी है 5 Post upload करने है और 5 Stories upload करनी है और देखना इंशालला वन मंत में आपका चैनल बहुत अच्छे से grow करेगा उसके बाद दूसरा platform है YouTube YouTube सबसे best है YouTube आपको पैसा भी देता है videos upload करनी के लिए आप यहां से भी earn कर सकते हो आपको जो आप videos for post और stories वगेरा बनाते हो वही सारी अलग तरीके से उसको design करके आप YouTube पे upload करें YouTube की जो जनता है वो आपकी photos वीडियो सारी देखेंगे YouTube भी बहुत अच्छा चैनल grow करके देगा मेरा दो महिने में अलहमदलिल्ला 100K हुए थे इंशालला आपके भी होंगे बस आपको महनत करते जानी है So friends हमारे reseller बनने के लिए बस आपको करना ये है हमारा product खरीदो उसी की videos बनाओ उसी का stand अपनी जो भी followers से उन्हें बताओ उसी का result जो भी है आप अपने followers को बताओ और order आप हमें दो अपना margin हटा के हम आपके order को आपके client तक बहुत ही महफूज और जल्दी पहुचा देंगे और friends देखते ही देखते ही हमारी जो stencils की design है वो भी complete हो गई है आपको ये design कैसी लगी comment box में हमें जरूर बताना और product अगर आप bulk में directly खरीदना चाहते हो कि आपको चाहिए कि मैं directly ज्यादा bulk में product खरीदू and then अपने पास से ही सारा material से share करूँ तो आपको हमें instagram पे message करना है या तो फिर screen पर दिए number पर हमें whatsapp करना है सारी reselling का जो amount है वो हम आपको बता देंगे आप उस तरीके से आपको product खरीद कर आप directly अपने client को sale कर सकते हो आपके city में whatsapp पर आप sale कर सकते हो youtube, instagram जितने भी platform है आप वहाँ पर सारी ही video share कर दिया करू इंशाला पहले कम आएंगे बाद में आपको बहुत अच्छे अच्छे order मिलने लगेंगे और friends stencil अगर आपको resell करना हो तो उसके लिए extra आपके client से आपको time लेना होगा क्योंकि stencil बनाने में वक्त हमें ज़्यादा लगता है क्योंकि आप देख सकते हो कितनी detailing वाली videos रहती है हमारी और order के through हम stencil बना कर client को देते हैं क्योंकि इतना वक्त नहीं होता कि हम बहुत सारा stock करके रखे क्योंकि alhamdulillah order ज़्यादा होने की वज़े से हमारा daily काम चलता है और जैसे जैसे order आते हैं वैसे वैसे ही हम client को product जो भी है मतलब stencils का वो बना कर देते हैं और next video में किस topic पर बताओ थोड़ा मुझे topic भी suggest कर दिया करो comment box में मुझे बता दिया करो किस तरीके की video आप देखना पसंद करते हो तो मैं इंशालला उस तरीके के video tutorial आपके लिए लेकर आया करूंगी so friends आपको मेरी design कैसी लगी प्लीज मुझे comment box में बताना आप comment करने में बहुत ज्यादा कंजूसी करते हो instagram पर इतने comment होते है और देखती हूँ जब youtube पर youtube वाले मुझे comment ही नहीं करते माशालला से likes इतने अच्छी होती है views भी इतने अच्छी होते है बट comment क्यों नहीं करते मुझे वही समझ में नहीं आता वीडियो कैसी लगी वो बताने के लिए हमारा होसले अवसाई के लिए आप मुझे comment में जरूर जरूर बताए और हमारी वीडियो को like करे, share करे, हमारा चैनल सब्सक्राइब करे तब तक के लिए मिलते हैं निक्स वीडियो में, अल्ला हाफेज झाल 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 जए आता झाल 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 झाल